नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Connect के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा टॉपिक है how to create Flodesk subscriber from Gravity form submission. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप automatically Flodesk में सब्सक्राइबर क्रिएट कर सकते हैं जब भी कोई न्यू फॉर्म सबमिशन रिसीव्ड हो आपको Gravity Forms में। जी हाँ, ये पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग integration software है। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे Gravity Forms, एक्शन में हम लेंगे Flodesk। तो दोस्तों पूरे automation में क्या होगा, जब भी कोई न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड होगा हमको Gravity Forms में, तो automatically वो फॉर्म रिस्पॉन्स के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट हो जाएगा Flodesk एप्लीकेशन में। अगर आप ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके Pabbly dot com. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको जाना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूंगा साइन इन वाली बटन भी क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोल रहा है एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट से मैं मेरी वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ create Flodesk subscriber from Gravity form submission. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं आपकी वर्कफ्लो को इधर पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करना है और इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज करना है। तो हम पहले ट्रिगर में वर्क करेंगे, तो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन यहाँ पे चूज कर लेंगे जो कि है Gravity Forms. ओके, तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे Gravity Forms और Gravity Forms को नीचे से चूज कर लेंगे। उसके बाद ट्रिगर इवेंट में आपको चूज करना है न्यू रेस्पॉन्स। तो जब भी कोई न्यू रेस्पॉन्स रिसीव होगा इस उसके बाद हमारा वर्कफ्लो वो ट्रिगर होगा। ठीक है, यहाँ पे हमको एक वेबहुक यूआरएल मिल गया है। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect में कनेक्ट कर सकते हैं। ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से हम Gravity Forms और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करेंगे। ओके, नीचे आपको कुछ हेल्प डेस्क में डिटेल्स मिल जाएंगी, जैसे कि कैसे आपको ये पूरा सेटअप करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि पूरा प्रोसेस आपको कैसे करना है। सबसे पहले हम इस वेबहुक यूआरएल को यहाँ से कर लेते हैं कॉपी और नीचे आप देख सकते हैं आप शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है now log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जब हमारा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा, जब हम Gravity Forms और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड कर लेंगे इस वेबहुक यूआरएल की मदद से, उसके बाद हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है Gravity Forms में, जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो। ओके, तो मैं आपको ले चलता हूँ वर्डप्रेस पे और यहाँ पे मैं आ गया हूँ Gravity Forms में। ओके, फॉर्म्स वाले सेक्शन में मैं आ गया हूँ वर्डप्रेस में।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरियस फॉर्म्स है जो मैंने क्रिएट करें Gravity Forms में। ओके, अब फॉर एग्जांपल सब्सक्राइबर वाला फॉर्म मैंने ये क्रिएट करा है, कॉन्टैक्ट फॉर्म, इसको मैं ओपन करूँगा, ठीक है। और इसमें दोस्तों आपको ये कोई सा भी फॉर्म आप फिल करवाना चाहते हैं Gravity Forms में तो वो आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है फॉर्म सेटिंग्स पे, ठीक है। फॉर्म सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। तो उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे नजर आएगा वेबहुक्स। ओके, इधर लेफ्ट हैंड साइड पे आपको नजर आएगा वेबहुक्स, आपको उस पर क्लिक करना है। और वेबहुक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऐड न्यू पे। ओके, तो एक न्यू वेबहुक हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे आप आपके वेबहुक को कोई भी नाम दे दें, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ वेबहुक्स फीड टू। ओके, और रिक्वेस्ट यूआरएल में आपको ये पर्टिकुलर यूआरएल डाल देना है जो आपको Pabbly Connect से रिसीव होगा। तो इस वेबहुक यूआरएल को हम ऐसे कर लेते हैं कॉपी और सिंपली यहाँ पे रिक्वेस्ट यूआरएल में इसको कर देते हैं पेस्ट। ओके, उसके बाद रिक्वेस्ट मेथड आपको पोस्ट रखना है, रिक्वेस्ट फॉर्मेट आपको जेसन रखना है और इधर पर आप रिक्वेस्ट हेडर्स भी डाल सकते हैं, जैसे कि नेम यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और वैल्यू भी ऐड कर सकते हैं। हमको यहाँ पे ये चीज़ मैंडेटरी नहीं है, इसलिए हम आपको इसको इग्नोर करके सिंपली क्लिक करते हैं सेव सेटिंग्स वाली बटन पे। तो सेटिंग्स अपडेटेड, एक वेबहुक यहाँ पे एक्टिव हो गया है हमारे Gravity Forms में। अब हम क्या करेंगे, इसको प्रीव्यू करेंगे इस फॉर्म को। तो हमने क्या करा दोस्तों, अभी एक सेटअप कंप्लीट कर लिया, Pabbly Connect और Gravity Forms के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर लिया। अब हम करेंगे एक टेस्ट सबमिशन जिसकी मदद से हमको यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव हो। तो मैंने इस फॉर्म को यहाँ पे ओपन कर लिया है मेरे न्यू टैब में, इसको मैं फिल करता हूँ। लेट्स से फर्स्ट नेम यहाँ पे हम दे देते हैं जॉन, लास्ट नेम हम दे देते हैं यहाँ पे मिल्टन। ओके, यहाँ पे मैं रैंडम नेम दे देता हूँ, अभी मोबाइल नंबर दे देते हैं, एक रैंडम मोबाइल नंबर दे देता हूँ यहाँ पे, और ईमेल एड्रेस दे देते हैं। तो ईमेल एड्रेस फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे देता हूँ John at the rate Pabbly tutes dot com. Gender select कर लेते हैं और एज लेट से अभी एक रैंडम एज दे देता हूँ ट्वेंटी वन। क्लिक करता हूँ सबमिट वाली बटन पे। ऑलराइट, तो हमारे यहाँ पे एक फॉर्म फिल हो गया, यहाँ पे हमको आ गया thanks for testing our form. अब हम आ जाएंगे Pabbly Connect में और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको रेस्पॉन्स भी रिसीव्ड हो गया है। जो फॉर्म ने वहाँ पे ग्रेविटी फॉर्म से फिल करा तो उसका डेटा हमको यहाँ पे रिसीव्ड हो गया है। यहाँ पे John at the rate Pabbly tutes dot com उसकी ईमेल आईडी हमने फिल करी, वहाँ पे शो हो रही है, एज यहाँ पे शो हो रही है, जेंडर, फ़ोन नंबर, और नीचे आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे स्टेटस में शो हो रहा है एक्टिव। ओके, और नीचे हमको कुछ अदर डिटेल्स रिसीव हो गई जैसे कि जॉन मिल्टन जो कि उसका नाम है। तो दोस्तों हमारे automation की जो फर्स्ट स्टेप है वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, create Flodesk subscriber from Gravity form submission. Okay, तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे क्या करना है, जब भी कोई न्यू फॉर्म सबमिशन रिसीव्ड हो, ग्रेविटी फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव्ड हो, तो वो डेटा के साथ हम एक सब्सक्राइबर क्रिएट कर दें Flodesk में। ओके, तो अब हमारा जो फर्स्ट स्टेप है automation का वो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया, ग्रेविटी फॉर्म रिस्पॉन्स हमने Pabbly Connect में रिसीव कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इस रिस्पॉन्स के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट करेंगे Flodesk में। ओके, तो एक्शन स्टेप में जाना है आपको और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन में चूज़ करना है Flodesk। तो आप यहाँ पे सिंपली टाइप कर दें Flodesk और नीचे से आपको Flodesk चूज़ कर लेना है। उसके बाद एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है क्रिएट और update subscriber, creates a new subscriber और अपडेट्स एन एग्जिस्टिंग वन। ओके, तो हम यहाँ पे एक न्यू सब्सक्राइबर क्रिएट कर रहे हैं, तो हम यहाँ ऑप्शन इवेंट चूज कर रहे हैं। उसके बाद हम क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे।
ओके, तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोल रहा है कनेक्ट Flodesk अकाउंट। तो आप इधर पर ऐड न्यू कनेक्शन के साथ जा सकते हैं, सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। अगर आपने आपका कनेक्शन बिल्ड नहीं करा है तो आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन के साथ और यहाँ पे क्लिक करना है कनेक्ट विद Flodesk। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं जाऊँगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ, क्लिक करूँगा सेव वाली बटन पे। ऑलराइट, तो हमारे यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड हो गया है। अब नीचे आप कुछ वेरियस फील्ड्स देख सकते हैं जैसे कि fields, field value, first name, last name और यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स भी देख सकते हैं, opt in IP, opt in time stamp, mobile number, company. Alright, तो हम यहाँ पे सबसे पहले field choose by which you want to create और अपडेट सब्सक्राइबर। तो यहाँ से आप सब्सक्राइबर आईडी चूज़ कर सकते हैं, ईमेल भी चूज़ कर सकते हैं। हम ईमेल आईडी के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट करेंगे। तो फील्ड वैल्यू में हम यहाँ पे उसका ईमेल एड्रेस जो हमको रिसीव हुआ है प्रीवियस स्टेप से उसको मैप करेंगे। अब दोस्तों मैपिंग कैसे करते हैं वो समझाता हूँ। ये मैंने यहाँ पे क्लिक करा, ये प्रीवियस स्टेप का डेटा मेरे को यहाँ पे शो हो रहा है। मैं इस पर सिंपली क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं John at the rate Pabbly dot com हमारे पास ईमेल आईडी है उस पर्टिकुलर सब्सक्राइबर की, तो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ओके, तो दोस्तों मैपिंग बहुत सिंपल है। प्रीवियस स्टेप का डेटा आपको यहाँ पे नीचे रिसीव होता है। इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं कि जब भी आप मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा। वो कैसे वर्क करता है कि फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट नेम पे यहाँ पे अगर डाल दूँ जॉन मैनुअली टाइप कर दूँ, अगर मैंने यहाँ पे जॉन मैनुअली टाइप कर दिया, मैप नहीं करा डेटा, तो हमेशा हर रेस्पॉन्स में हर सब्सक्राइबर के नाम के आगे जॉन रिसीव्ड होगा, क्योंकि हम इधर मैपिंग नहीं कर रहे हैं इस फील्ड में। ठीक है, अगर हम मैपिंग का इस्तेमाल करते हैं तो हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होता है। इसका मतलब ये हुआ जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जब भी कोई न्यू रिस्पॉन्स रिसीव होगा gravity Forms में, तो उस डेटा के बेसिस पे सब्सक्राइबर ऐड होगा हमारे Flodesk में, क्योंकि मैपिंग की मदद से हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होता है। कोई भी चीज़ आप मैनुअली टाइप करेंगे तो हमेशा स्टैटिक रहेगी, इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है और आपको इस फील्ड में मैप अच्छे से करना है डेटा जब भी आप वर्कफ्लो क्रिएट करेंगे। ठीक है, फर्स्ट नेम आप क्या रखेंगे तो फर्स्ट नेम हमें रिसीव हुआ प्रीवियस स्टेप से, फर्स्ट नेम हम मैप कर देते हैं जॉन। ओके, ये फर्स्ट नेम है इसका, लास्ट नेम भी हमारे पास, तो लास्ट नेम हम मैप कर देते हैं, लास्ट नेम है मिल्टन। ऑलराइट, उसके बाद send opt in confirmation email to subscriber, आप इसको येस रख सकते हैं, नो रख सकते हैं, हम इसको नो रख देते हैं। ऑप्ट इन आईपी आप ऐड कर सकते हैं, ऑप्ट इन टाइम स्टैम्प आप ऐड कर सकते हैं। मोबाइल नंबर भी हमारे पास उस पर्टिकुलर यूज़र का, तो मोबाइल नंबर भी ऐड कर देते हैं। ये हमने मोबाइल नंबर मैप कर दिया। ठीक है, कंपनी आप डाल देते हैं, एंटर द रिक्वायर्ड वैल्यू, तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कंपनी में डाल देता हूँ पैबली। ओके, ये मैनुअली टाइप कर देता हूँ क्योंकि प्रीवियस रिस्पॉन्स हमको यहाँ पे पैबली हमारे फॉर्म में ऑप्शन नहीं था कंपनी का, तो हमको वो रिसीव नहीं हुआ, हमने यहाँ पे मैनुअली टाइप कर दिया। तो दोस्तों कुछ इस तरह आपको डेटा मैप करना है। मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको चीज़ें बहुत अच्छे से मैप करना है। जब भी आपको जब भी आपका वर्क फ्लो रन होगा तो आपको डायनेमिक रिस्पॉन्स मिलेगा। ठीक है, अब दोस्तों हमने यहाँ पे मैप कर दिया डेटा। अब हम सिंपली क्लिक कर देते हैं save and send test request वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं हमको नीचे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हो गया। इस डेटा से एक्टिव ईमेल आईडी शो हो रही है। ठीक है, सोर्स है integration, यहाँ पे first name last name show हो रहा है और यहाँ पे कंपनी वाली फील्ड में पैबली शो हो रहा है, मोबाइल नंबर और क्रिएटेड एट। ओके, यहाँ पे स्टेटस से एक्टिव, इसका मतलब ये है कि हमारा जो integration है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। आइए चेक करते हैं हमारा Flodesk का अकाउंट और ये देखते हैं कि ये पर्टिकुलर पर्सन ऐसा सब्सक्राइबर क्रिएट हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ Flodesk पे।
और यहाँ पे मैं हूँ audience वाले ऑप्शन में, मतलब सब्सक्राइब वाले ऑप्शन में, ऑल सब्सक्राइबर आप देख सकते हैं। इधर पे मैं करूँगा रिफ्रेश और जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं John at the rate Pabbly dot com करके एक सब्सक्राइबर यहाँ पे क्रिएट हो गया है, जो उसका ईमेल आईडी है और जॉन मिल्टन उसका नेम नीचे शो हो रहा है और स्टेटस यहाँ पे शो हो रहा है एक्टिव। तो दोस्तों कुछ इस तरह पूरा automation काम करता है। ये दो स्टेप का automation है। आइए समराइज करता हूँ कि इसे इस पूरे automation में हमने क्या करा है। तो ट्रिगर में हमने लिया gravity forms, ट्रिगर इवेंट में हमने लिया न्यू रेस्पॉन्स और एक्शन में हमने एक्शन एप्लीकेशन ली Flodesk और एक्शन इवेंट में हमने लिया क्रिएट और अपडेट सब्सक्राइबर, जिसकी मदद से हमने एक सब्सक्राइबर को क्रिएट कर लिया Flodesk में। अब दोस्तों होगा क्या, जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा तो जब भी कोई न्यू रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा Gravity Forms में तो ऑटोमेटिकली वो रेस्पॉन्स के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट हो जाएगा Flodesk एप्लीकेशन में। इधर पर लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये इंस्टेंटली हमको रेस्पॉन्स रिसीव होंगे Pabbly Connect में और तुरंत हमको वो सब्सक्राइबर क्रिएट होता मिलेगा Flodesk में। आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एक न्यू फॉर्म फिल करता हूँ, इस फॉर्म को मैं प्रीव्यू करता हूँ फिर से, ओके। और यहाँ पे हम इस फॉर्म को फिल करते हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट नेम यहाँ पे देना चाहता हूँ टेस्ट, लास्ट नेम यहाँ पे दे देता हूँ यूज़र, एक रैंडम मोबाइल नंबर ऐड कर देते हैं अभी, ओके। और ईमेल एड्रेस दे देते हैं for example test at the rate Gmail dot com, ये हमने ईमेल एड्रेस यहाँ पे ऐड कर दिया। और फॉर एग्जांपल जेंडर और एज यहाँ पे दे देता हूँ 25, सबमिट, ओके। तो हमने यहाँ पे हमारा फॉर्म सबमिट कर दिया Gravity Forms में। अब दोस्तों होगा क्या, ऑटोमेटिकली अभी यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं करने वाला हूँ, इधर मैंने वर्कफ्लो क्रिएट करा है, हमने यहाँ पे एक फॉर्म फिल कर लिया है। अब दोस्तों होगा क्या, ऑटोमेटिकली इस फॉर्म की डिटेल्स के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट होता हुआ मिलेगा हमको Flodesk में। तो मैं आपको ले चलता हूँ Flodesk पे और यहाँ पे मैं करता हूँ रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं test at the rate Gmail dot com test user करके एक सब्सक्राइबर क्रिएट हो गया है हमारी Flodesk एप्लीकेशन में ऑटोमेटिकली। तो दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा automation काम करता है। अगर आप भी इस वर्कफ्लो को बनाना चाहते हैं या इस automation को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पर जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.